नमस्कार दोस्तों, KP Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम पर्यावरण अध्ययन एंड पेडागॉजी का 30 क्वेश्चन का एक सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि वीडियो उन स्टूडेंट तक पहुंचे जो CTET की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और उनके लिए हेल्पफुल साबित हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर लें। आज का हमारा पहला क्वेश्चन होगा, पर्यावरण अध्ययन की अपनी कक्षा में समूह क्रियाकलाप का निर्माण करते हुए आप निम्नलिखित में से किन का ध्यान रखेंगे? ए में दिया है बच्चों की रुचियों का ध्यान हो, बी में दिया है लड़के और लड़कियों को समान रूप से रुचकर लगे, सी है सब इसमें मूल्यवान सामग्री लगी हो, डी सभी धार्मिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों को रुचकर लगे। तो जैसे कि ए में दिया है कि बच्चों की रुचियों का ध्यान रखा जाए, तो ये हमारा ए ये हो जाएगा। लड़के लड़कियों को रुचकर लगे, ये भी समान रूप से रुचकर लगे, ये भी हो जाएगा। सभी धार्मिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाले बच्चों के लिए रुचकर लगे, ये भी हमारा, तो हमारा आंसर हो जाएगा ए बी डी। तो ये हमारा सेकंड वाला आंसर हो जाएगा। दूसरा है हमारे जो कीवर्ड आते हैं कि तीनों सेंटेंस में हमारे रुचि शब्द आया है, तो इसलिए हमारा आंसर यही होगा। ये भी हमारा कीवर्ड का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित सभी कथन पर्यावरण अध्ययन में सामूहिक रूप से क्रियाकलापों में संलग्न शिक्षकों और विद्यार्थियों के पक्ष में तर्क प्रस्तुत करते हैं, केवल एक कथन को छोड़कर। वह कथन कौन सा है? यह क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। एक कथन को छोड़कर बाकी कथन क्या है, तर्क संगत कर रहे हैं टीचरों और बच्चों के पक्ष में, तो वो कथन कौन सा होगा? फर्स्ट है हमारा, बच्चे परस्पर सामंजस्य और सहयोग करना सीखते हैं। सेकंड है, बच्चे दूसरे बच्चों से बात व बहस करने से अधिक सीखते हैं। थर्ड है, समूह क्रियाकलापों की वजह से बच्चे अंक उपलब्धि में अच्छा सुधार प्रदर्शित करते हैं। फोर्थ है, प्रौढ़ों के समर्थन से बच्चों को अपनी क्षमता से अधिक ज्ञान के निर्माण में सहायता मिलती है। तो ए हमारा पॉजिटिव आंसर दे रहा है, हमें आंसर कौन सा छांटना है, नेगेटिव। तो ये भी ए भी हमारा पॉजिटिव दे रहा है, समझ से बच्चे सीखते, बिल्कुल सीखते हैं। बहस और बात से कर सकते हैं, बात विवाद से ही बच्चे सीखते हैं, ये भी बात सही है। जैसे इसमें दिया गया है सहयोग से और इससे ग्रुप डिस्कशन से, इसमें भी बच्चे सीखते हैं। हमारा जो आंसर हो जाएगा कौन सा वाला आंसर हो जाएगा, फोर्थ वाला, क्योंकि इसमें दे रहा है कि प्रौढ़ों के समर्थन से बच्चों को अपनी क्षमता से अधिक ज्ञान के निर्माण में सहायता मिलती है, अपनी क्षमता से अधिक नहीं मिल सकती, इसलिए हमारा आंसर क्या है, यही हो जाएगा, यही हमारा नेगेटिव में आंसर दिया गया फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समूह कार्यों से पर्यावरण अध्ययन कर रहे बच्चों की सामाजिक वैयक्तिक विशेषताओं के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण सर्वाधिक उपयुक्त होगा? फर्स्ट ऑप्शन है दत्तकार, सेकंड है कागज पेंसिल परीक्षण, थर्ड है मौखिक प्रश्न, फोर्थ है निर्धारण मापनीय। तो बात कर रहे हैं समूह कार्य में कर रहे बच्चे क्रियाकलाप या जैविक व्यक्तिगत विशेषताओं के बारे में हमें किस उपकरण से हमें अच्छी तरह से हमें उपयुक्त होगा, तो वह हमारा होगा मौखिक कार्य। मौखिक कार्य हमारे लिए बेस्ट होगा, इसलिए हमारा यही आंसर हो जाएगा। इससे क्या है, बच्चे आपस में सीखेंगे, बात विवाद करके, चर्चा करके, इससे हमारा बेस्ट तरीके होगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नीचे पौधों के बारे में बच्चों के कुछ सहानुभूति विचार दिए गए हैं, इनमें से कौन सा विचार वैज्ञानिक दृष्टि से ठीक है? फर्स्ट ऑप्शन है कुछ सब्जियां फल होती हैं, सेकंड है बीज किसी पौधे का हिस्सा नहीं होते, थर्ड है गाजर और बंदगोभी पौधे नहीं है, फोर्थ है घास पौधा नहीं है। तो जैसे कि इसमें दिया गया कि वो बोल रहा है कि कुछ बच्चे सहानुभूति विचार दिए गए हैं और जो वैज्ञानिक दृष्टि से हम विचार को देखना है तो हमारा जो होगा, जो कुछ फल दिए गए हैं और बीज का हिस्सा नहीं होते, तो सेकंड में दिया गया है बीज का हिस्सा नहीं होते और बंदगोभी नहीं होते, थर्ड में दिया गया है घास पौधे ये भी नहीं होते, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, आंसर हमारा फर्स्ट वाला हो जाएगा, क्योंकि फल क्या है, कुछ सब्जियां फल होती हैं, ये हमारा बेस्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा फोर की एक शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों से कहा, कुछ वयोवृद्ध लोगों से यह पूछिए कि जब वे जवान थे तो क्या उन्होंने कुछ ऐसे पौधे देखे जो आजकल नहीं दिखाई पड़ते। उपरोक्त प्रश्न के पूछे जाने पर निम्नलिखित में से किस कौशल के आकलन की संभावना नहीं है। देखो ये भी हमारा क्वेश्चन क्या है, नेगेटिव में पूछा गया है। अगर नेगेटिव में आंसर पूछे जाते हैं तो इन चीज़ों पर हमें जरूर ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ पर CTET में नेगेटिव क्वेश्चन जरूर पूछता है। तो क्या करते हैं हम लोग, पॉजिटिव आंसर दे देते हैं और हमारा क्वेश्चन क्या है, गलत हो जाता है। इसलिए हमें यहाँ पे आंसर जरूर छांटने चाहिए। तो ये हमारा ऑप्शन देखते हैं, फर्स्ट है चर्चा, सेकंड है प्रश्न पूछना, थर्ड है अभिव्यक्ति, फोर्थ है प्रयोग। तो जैसे कि वयोवृद्ध व्यक्ति जो बड़े व्यक्ति होते हैं उनसे कुछ क्या है, चर्चा भी करेंगे बच्चे, प्रश्न भी पूछेंगे, अभिव्यक्ति भी करेंगे। तो इसमें जो नेगेटिव जो आंसर होगा क्या होगा, वो हमारा प्रयोग नहीं करेंगे। तो यही हमारा आंसर फोर्थ वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दे, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। एक शिक्षिका प्रत्येक बच्चे को अपने घरों की रद्दी सामग्री से कुछ उपयोगी वस्तु बनाने को कहता है, शिक्षक का शैक्षिक अभिप्राय नहीं है। तो ये भी क्वेश्चन क्या है, नेगेटिव में पूछा गया है। तो मैं नेगेटिव क्वेश्चन जरूर ध्यान रखने, हम क्या करते हैं क्वेश्चन पढ़ते हैं और पॉजिटिव में आंसर दे देते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा कूड़े से बनी श्रेष्ठ वस्तुओं की प्रदर्शनी आयोजित करना, सेकंड है कक्षा के श्रेष्ठ सॉरी कक्षा के श्रेष्ठ विद्यार्थी के बारे में निर्णय करना, थर्ड है बच्चों में सृजनशीलता का विकास करना, फोर्थ है बच्चों को पुनः चक्रीकरण या पुनः प्रयोग और रूपांतरण को समझाने में देना।
तो जैसे कि इसमें दिया गया है कि हमें नेगेटिव आंसर छांटना है, तो कूड़े से बनी वस्तुएं या श्रेष्ठ वस्तुओं का प्रदर्शन करना, ये भी हमारा पॉजिटिव आंसर है। थर्ड में दिया गया है सृजनशीलता के बारे में, ये भी हमारा पॉजिटिव आंसर है। पुनः चक्रण, ये भी हमारा पॉजिटिव आंसर है। तो हमारा जो नेगेटिव आंसर होगा कौन सा होगा? कक्षा के श्रेष्ठ विद्यार्थियों के बारे में निर्णय करना, ऐसा हमें नहीं करना है, क्योंकि हमें सिर्फ श्रेष्ठ विद्यार्थियों प्रतिभाशाली बारे बच्चों में सोचना, हमें पूरी क्लास के बारे में सोचना है। तो हमारा जो आंसर पूछेगा वो यही पूछा गया जो कौन सा शिक्षक रवैया या अभिप्राय नहीं है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों को पढ़िए, कुछ क्वेश्चन दिए और पढ़ते हैं। ए, मैंने क्रियाकलाप की योजना कितनी अच्छी बनाई। बी, मैंने योजना का अनुसरण कितना अच्छा किया। सी, मेरी शक्तियां क्या थी। डी, मुझे सचमुच कठिन क्या लगा। ऊपर दिए गए चार प्रकार के प्रश्नों के उत्तरों से होगा। फर्स्ट ऑप्शन है बच्चों और शिक्षकों दोनों का स्व आकलन। सेकंड, शिक्षक द्वारा समग्र आकलन। थर्ड, बच्चों का स्व आकलन। फोर्थ है शिक्षकों का स्व आकलन। तो जैसे कि क्वेश्चन में दे रहा है कि मैंने योजना बनाई, कितनी अच्छी योजना बनाई, उसका अनुसरण कितना किया, मेरी शक्तियां क्या थी, सचमुच कितना कठिन था। तो हमारा जो इसके अकॉर्डिंग जो आंसर होना चाहिए वो क्या है, बच्चों और टीचरों का क्या हो जाएगा, स्वयं आकलन हो जाएगा, सेल्फ आकलन होगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। थोड़ा पूरे हो गया है, ये हमारा फोर्थ फर्स्ट वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा कैसी होनी चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है हमारा परिभाषाओं पर बल देते हुए औपचारिक बनाई जानी चाहिए। सेकंड है तकनीकी और औपचारिक होनी चाहिए। थर्ड है बच्चे की दिन प्रतिदिन की भाषा से समृद्ध होनी चाहिए। फोर्थ है रूखी और बच्चों के द्वारा समझने में कठिन होनी चाहिए। इस फोर्थ में दिया गया रूखी समझने में कठिन होनी चाहिए, ये तुम्हारा आंसर होगा नहीं। तकनीकी और औपचारिक की बात कर रहा है सेकंड में, ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। परिभाषाओं के बारे में बात कर रहा है फर्स्ट में, ये भी हमारा आंसर नहीं होना। कैसी यानी एनसीएफ के माध्यम से होनी चाहिए हमारी। एनसीएफ कहता है दिन प्रतिदिन की भाषा या समृद्ध से होनी चाहिए, इन्वायरमेंट से संबंधित उसकी भाषा या उसका चैप्टर होना चाहिए पर्यावरण का, या उसकी किताब होनी चाहिए। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा धुंधला सा दिखाई दे रहा है, सबको दिखाई दे रहा होगा वैसे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों को विभिन्न पशुओं के चित्र देता है और उन पशुओं पर रंग भरने को कहता है जो हमारे घरों में नहीं रहते। इस क्रियाकलाप का उद्देश्य है ए सृजनात्मकता का विकास करना, बी अवलोकन का विकास करना, सी वर्गीकरण कौशल का विकास करना, डी डाटा संग्रह का विकास करना। तो जैसे कि इसमें दिया गया है टीचर क्या एक क्रियाकलाप कराना चाह रहा है, पशुओं को चित्र दिए उनमें कलर भरवा रहा है, तो क्या करेगा, तो क्या सृजनात्मकता का विकास कर रहा है, क्रिएटिविटी का विकास कर रहा है, अवलोकन का भी विकास कर रहा है और वर्गीकरण का कौशल का भी विकास कर रहा है। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा, थर्ड वाला आंसर होगा ए बी सी वाला, डाटा संग्रह का विकास, इस तरीके की चीज़ इसमें नहीं होगी, इसलिए हमारा ये डी वाला नहीं होगा। और दूसरा क्या है इसमें, देखो इसमें डी तीनों में दिया गया, तो डी हमारा अगर ऑप्शन क्वेश्चन समझ में आ गया तो डी हमारा आंसर नहीं होगा, तो डी तीनों में दिया तो डी हम हटा देंगे तो हमारा ऑप्शन ऑटोमेटिकली आंसर निकल आएगा। ये भी एक ट्रिक होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा है, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर आप ऑप्शन पढ़ते हैं। पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम जिसे छह उप विषयों के चतुर्दिक निर्मित किया गया है, में पौधे और पशु को जानबूझकर परिवार और मित्र उप विषय के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। इसके लिए निम्नलिखित में से एक कारण को छोड़कर शेष सभी कारण हो सकते हैं, वह एक कारण कौन सा है? ऑप्शन देखते हैं इसके। ऑप्शन दे रहा है, फर्स्ट है विद्यार्थियों को ज्ञान सॉरी विद्यार्थियों को विज्ञान की दृष्टि से पौधों और पशुओं को समझने में सक्षम बनाना। सेकंड है सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में पौधों और पशुओं के स्थान निर्धारित करने में विद्यार्थियों को सहायता करना। थर्ड है इस बात को उभारना कि किस प्रकार एक दूसरे से घनिष्ठ संबंधों को साझा करते हैं। फोर्थ में दिया है इस बात को उभारना कि किस प्रकार कुछ समुदायों के जीवन और आजीविकाएं विशेष पशुओं या पौधों से घनिष्ठ रूप से जुड़ी हैं। देखो ये भी आंसर क्या है, नेगेटिव में दिया था। आंसर किसमें दिया है, नेगेटिव में दिया है। क्या क्या कह रहा है वो, तीन को छोड़कर, एक को छोड़कर, तीन को छोड़कर बाकी सब इसमें क्या है, कारण नहीं है इसमें। एक को छोड़कर, एक को छोड़कर क्या आंसर, हमें क्या करना है इसमें, नेगेटिव आंसर ढूंढना है। इसमें क्या ढूंढना है, नेगेटिव आंसर, जो कि हमारा फर्स्ट वाला हो जाएगा, क्योंकि विद्यार्थियों को विज्ञान की दृष्टि से पौधे और पशुओं के बारे में सक्षम बनाना है। हमें विज्ञान की दृष्टि से नहीं बनाना, हमें एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बनाना है बच्चों को, जिस एनवायरनमेंट बच्चे रहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग तैयार करना है, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग हमें एजुकेशन बच्चों को देनी है, तो हमारा जो फर्स्ट वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पर्यावरण अध्ययन की शिक्षण अधिगम में सर्वेक्षण का उद्देश्य है। ए समुदाय के साथ अन्योन्य क्रिया का अवसर प्रदान करना, बी है बच्चों को विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील बनाना, सी है सूचना को प्रत्यक्ष प्राप्त करने का अवसर प्रदान करना, डी आकलन के एक अवसर के रूप में इनका प्रयोग करना। तो हम कीवर्ड बताते हैं, जैसे कि अवसर, अवलोकन अवसर में भी डी में भी दिया है, सी में भी दिया है और ए में भी दिया है, तो यहीं पे मेरा हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि हमारा आंसर कौन सा होना चाहिए, सेकंड वाला हो जाएगा। क्यों जाएगा, क्योंकि इसमें क्या कह रहा है, ए बी सी डी, ये तो हमारे तीनों में आंसर दे ही रहा है। दूसरे में क्या है, बच्चों को विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील बनाना, ये भी हमारा एक इसमें आंसर इंक्लूड हो जाएगा, तो हमारे चारों इसमें आंसर हो जाएंगे, जो कि हमारा आंसर होगा सेकंड वाला, ठीक है। कौन सा आंसर होगा हमारा, सेकंड वाला।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुछ दिया गया इसमें देखते हैं। शिक्षक द्वारा प्रदर्शित एक कटोरे में पानी उबालने और उसका बाष्पीकरण हो जाने के प्रयोग को देखने के बाद सात आठ वर्ष के बच्चों के द्वारा दिए गए उत्तर इस प्रकार हैं। एक टीचर ने प्रयोग किया है, पानी को बॉयल किया कटोरे में और सात आठ वर्ष के जो बच्चे हैं उन्होंने आंसर दिए हैं, किस प्रकार से दिए? पानी गुम हो गया, कटोरे ने पानी सोख लिया, आग ने पानी पी लिया, भगवान ने पानी पी लिया। तो बच्चों ने क्या अपने तर्क संगत या जो भी अपने विचार दिए गए हैं। तो इसके क्वेश्चन देखते हैं, ये उत्तर बच्चों और उनके विचारों के बारे में क्या बताते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है बाष्पीकरण के बारे में बच्चों के विकल्पी विचार हैं। सेकंड है बच्चों के उत्तर तर्क संगत नहीं है। थर्ड है बच्चों की सोच गलत है। फोर्थ है बच्चे अच्छा अवलोकन नहीं कर पाते। तो जैसे इसमें दिया गया है फोर्थ अवलोकन नहीं कर पाते, ऐसा नहीं है, बच्चों को अगर सही से सारी चीजें हो तो अवलोकन बच्चे भी कर पाते हैं। सोच गलत है, मैं ऐसा भी नहीं करना है क्योंकि बच्चे के डिवोटेशन आएंगे और क्लास का माहौल बिगड़ सकता है, अनुशासनहीनता हो सकती है। तर्क संगत ऐसी बात नहीं है, बच्चे तर्क संगत क्वेश्चन या आंसर नहीं देते, देते हैं। हमारा जो आंसर हो जाएगा सबसे जो बेस्ट आंसर होगा वो हमारा कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट वाला, क्योंकि बाष्पीकरण बच्चों के विकल्पी बच्चा दिया, बच्चों ने जो आंसर दिए कैसे दिए, विकल्पी दिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर दिए, तो सिर्फ यही हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षकों को इन उत्तरों का सामना किस प्रकार करना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है बच्चों को बता दें कि वे गलत हैं। सेकंड है जल चक्र का एक मानक चार्ट प्रदर्शित करें। थर्ड है बाष्पीकरण की परिभाषा दें और बच्चों को उसे याद रखने के लिए कहें। फोर्थ है उनके विचारों तक पहुंचने के लिए एक चर्चा प्रारंभ करें। तो देखो हमें फर्स्ट ऑप्शन दिया है गलत करना, गलत कि बच्चे गलत हैं, नहीं ऐसा हमें नहीं करना। मानक चार्ट के बारे में अभी बात हमें नहीं करनी। परिभाषा याद रटन प्रणाली के बारे में तो बिल्कुल ही बात नहीं करनी है। हमारा जो ऑप्शन बचता है वो कौन सा बचता है? फोर्थ वाला। तो हमारा आंसर यही हो जाएगा। क्या करना है, उनके विचारों तक पहुंचने के लिए, पुनः पहुंचने के लिए क्या है, हमें एक चर्चा प्रारंभ करनी चाहिए, तभी बच्चे क्या तर्कसंगत या ग्रुप स्टडी या फिर वाद विवाद से बच्चे से सीख पाते हैं। तो ये हमारा फोर्थ वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाष्पीकरण विषय पर बच्चों की विद्वत सोच का अवलोकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न एक नमूना हो सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है जल चक्र के पांच लाभ लिखिए। सेकंड है क्या होता है यदि जल चक्र होता ही नहीं। थर्ड है जल चक्र के क्रम की सोपानों की सूची बनाइए। फोर्थ है जल चक्र का आरेख बनाइए और उसे नामित कीजिए। तो देखो अगर फर्स्ट ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलते हैं हम कि उसके लाभ लिखिए तो बच्चे अपने अकॉर्डिंग लाभ लिख, लिख देंगे और हो सकता है नकल भी मार के लिख दें, तो ये आंसर हमारा सही नहीं बैठता। थर्ड में दिया गया सोपानों की सूची बनाइए तो बच्चे के अपने अपने अकॉर्डिंग लिख देंगे, ये भी हमारा आंसर सही नहीं बैठता। आरेख बनाइए, ये भी आंसर हमारा सही नहीं बैठता। हमारा जो आंसर बैठता है वो कौन सा आएगा? थर्ड वाला, क्योंकि उसमें ये बोल रहा है क्या होता यदि जल चक्र होता ही नहीं, तो ये क्या है, क्रिएटिविटी क्वेश्चन है या तर्क संगत क्वेश्चन आएंगे निकल के जो आंसर देंगे बच्चे, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से राज्य जम्मू और कश्मीर के पड़ोसी राज्य हैं? फर्स्ट ऑप्शन है हमारा हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड, सेकंड है हिमाचल प्रदेश पंजाब, थर्ड है हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश, फोर्थ है उत्तराखंड राजस्थान। देखो फोर्थ वाला तो हमारा तो है ही नहीं, क्योंकि राजस्थान जम्मू कश्मीर से काफी दूर है और उत्तर प्रदेश से भी काफी दूर है, तो ये भी हमारे तो है नहीं। अब हमारे पास बचते हैं ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड, तो हमारा आंसर यहीं पे है। तो जो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा हमारा? सेकंड वाला। क्यों? कि हिमाचल प्रदेश और पंजाब क्या है जम्मू कश्मीर से लगे हुए राज्य। एक बार मैप में पढ़ देखना और बाकी हम आगे डिस्कस करेंगे इस पे, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये एक आरेख दिया गया, आरेख को क्या हमें मिलान करना है। जैसा इसमें दिया गया, प्रत्येक स्थान के नाम के साथ उस क्षेत्र में बनाए जाने वाले सामान्य घरों के सही विवरण का मिलान कीजिए। एक मिलान करना है हमें। ए दिया Manali, B Rajasthan, C Assam, D Ladakh. फिर उसके मिलान के घर दे दिए किस प्रकार से होते हैं। फर्स्ट है बांस के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए घर। सेकंड है पत्थर या लकड़ी से बने ढालू वाले सॉरी ढालू छतों वाले घर। थर्ड है हाउस बोट। फोर्थ है मिट्टी के घर जिनकी छतें कटीली झाड़ियों से छाई होती हैं। फोर्थ है सॉरी फिफ्थ है पत्थर के बने घर जिनके फर्श और छतें लकड़ी की बनी होती हैं। तो यही हमारा, अब इसमें क्या करना है, इसका मिलान करना है। जो हमारा मिलान करना होगा वो कौन सा होगा? देखो मना बात करते हैं हम आसाम की। आसाम में क्या होता है, घरों को कैसे बनाया जाता है, बांसों के ऊपर बनाया जाता है, कम से कम उठा के, क्योंकि वहाँ बाढ़ वाड़ आती रहती है। तो ये हमारा फर्स्ट वाला यहाँ से मिल जाएगा। बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान में क्या है, मिट्टी के घर जिनकी छतों पर क्या कटीली झाड़ियाँ से छाई होती हैं, तो ये हमारा राजस्थान में होता है फोर्थ वाला। और बात करते हैं लद्दाख में, लद्दाख में बने पत्थरों के बने घर जिनके फर्श और छतें लकड़ी की बनी होती है, ये हमारी लद्दाख में होता है फिफ्थ वाला। और जो होगा हमारा बचा मनाली, मनाली होता है हमारा पत्थर या लकड़ी से बने ढालू छतों वाले घर। हाउस बोट हमारे कश्मीर में होती है, ठीक है। थर्ड वाला कश्मीर बन जाएगा। तो इसलिए हमारे ये हमारा मिलान हो गया। जो हमारा मिलान बेस्ट मिलान होगा वो कौन सा हो जाएगा हमारा, जो हमारा मिलान होगा वो थर्ड हो जाएगा। हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पशुओं की त्वचा पर विद्वत पैटर्न या डिजाइन होता है वो किसके कारण होता है? फर्स्ट है उस जलवायु कारण हो, होते हैं जिसमें वे रहते हैं। सेकंड है उनकी शारीरिक शक्ति को इंगित करते हैं। थर्ड है परावर्तित प्रकाश के कारण होते हैं। फोर्थ है उनकी त्वचा पर बालों के कारण होते हैं। देखो जो हमारा आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, फोर्थ वाला हो जाएगा, क्योंकि जो उनकी डिजाइन पैटर्न होते हैं वो उनके बालों के कारण होते हैं। देखना भेड़ से कभी ऊन उतर जाए तब उसका अलग डिजाइन हो जाता है, वो उसका शरीर का देखना उसे। अब कभी हमारे घरों में डॉगी होते हैं, जब उसे नहला देते हैं उसके बालों की ज़रूरत हो जाते हैं तो उसका क्या है अलग ही हो जाता है, रंग बिरंगी से, तो दूसरा काले से कुछ अजीब सा लगता है, या उसकी जो शेप अलग चेंज होती है, या किसी घोड़े के हम बाल काट दें तो उसका कलर क्या अलग थोड़ा सा दिखाई देता है, जो जो डिजाइन बनी होती है, तो जो उसके ऊपर डिजाइन बनी होती है वो कैसे बालों से बनी होती है। हमारा आंसर यही वाला फोर्थ वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो व्यक्ति जंगल में कम से कम 25 वर्षों से रह रहे हैं उनका उस जंगल भूमि पर और उनमें पैदा होने वाली वस्तु पर अधिकार है, यह जनादेश किस के द्वारा दिया गया? फर्स्ट ऑप्शन है संविधान अनुसूचित जाति आदेश संशोधन विधेयक 2012, सेकंड है भारतीय जंगल अधिनियम 1927, थर्ड है जंगल अधिकार अधिनियम 2007, फोर्थ है भूमि अधिग्रहण नियम अठारह सौ चौरानवे। तो देखो जो लोग 25 वर्षों से पहले से या कम से कम उसमें रह रहे हैं, लगभग उन्हें 25 वर्ष से रहते रहते हो गई हैं, तो ये एक जनादेश आया था जंगल अधिकार अधिनियम 2007 में, जो कि मनमोहन सिंह गवर्नमेंट की गवर्नमेंट प्रधानमंत्री थे उस समय। तो जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो यही उस समय पारित हुआ था। यही हमारा सेकंड वा, सॉरी थर्ड वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कथनों में निम्न में से निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोगों का समुच्चय कौन सा है? एक हमें ग्रुप ढूंढना है जो कि रोग फैलाने वाले मच्छर हैं। जैसे कि फर्स्ट है मियादी बुखार, हैजा, चिकनगुनिया। सेकंड है मलेरिया, एचआईवी एड्स या डेंगू। थर्ड है एचआईवी एड्स, हैजा, डेंगू। फोर्थ है डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया। तो देखो एचआईवी एचआईवी जिसमें आया, दोनों ऑप्शनों को उठा दो, फर्स्ट सॉरी थर्ड और सेकंड को। हमारे पास बचता है फर्स्ट और फोर्थ। तो जो हमारा जो आंसर होगा कौन सा वाला हो जाएगा? फोर्थ वाला। फोर्थ वाला क्यों हो जाएगा? किसमें? मलेरिया, चिकनगुनिया, जो कि एनाफ्रीज एक मच्छर होता है, मादा मच्छर होती है, उसके अकॉर्डिंग ये या उसके द्वारा फैलता है। यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। घटपर्णी पौधा या नेफ्थिस एक प्लांट होता है। फर्स्ट ऑप्शन देते हैं इसका, इसका मुंह छोटी छोटी कंटिकाओं से ढका होता है। सेकंड है भारत में नहीं पाया जाता। थर्ड कीड़े मकोड़े और चूहों को चालाकी से फंसाकर खा जाता है। फोर्थ है कीड़े मकोड़ों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की दुनिया निकालता है। तो देखो कटी कटी छोटी छोटी कटिकाओं से ढका होता है, ये नहीं होता। इसमें भारत में नहीं पाया था, हाँ ये भारत में पाया था, जो कि मेघालय में पाया जाता है, जो कि हमारा आंसर होगा कौन सा हो जाएगा? थर्ड वाला हो जाएगा, क्योंकि ये क्या करता है छोटे कीड़े मकोड़ों को फंसाकर, चूहों को चूहों को फंसाकर ये क्या करता है खा जाता है। और ये पौधा कहाँ पाया जाता है? मेघालय, भारत में पाया जाता है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? सेकंड सॉरी थर्ड वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए हुए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लोहा तत्व प्रचुर मात्रा में होता है?
फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा आंवला पालक गुड़, सेकंड है आंवला पालक आलू, थर्ड है आंवला पालक टमाटर, फोर्थ है बंद गोभी भिंडी गुड़। तो देखो बंद गोभी भिंडी गुड़ ये तो आंसर है ही नहीं हमारा। आंवला टमाटर आलू, तो ये हमारा टमाटर से हमें साइट्रिक अम्ल मिलता है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। आंसर जो छुपा हुआ हमारा फर्स्ट में और सेकंड में है। तो हमारा जो आंसर होगा कौन सा होगा? आंवला पालक गुड़, इससे हमारे प्रचुर मात्रा में लोह तत्व मिलता है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें और कमेंट बॉक्स में बताएं अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे देश के लगभग सभी भागों में मिर्च का उपयोग भोजन पकाने में किया जाता है। हमारे देश में मिर्च को लाने वाले व्यवसायी आए थे। देखो जो भोजन मिर्च पकाने, जो स्वादिष्ट भोजन बनता है मिर्च से, वो मिर्च कहाँ से आया और कौन व्यवसायी लेके आया, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है उज्बेकिस्तान से, सेकंड है दक्षिणी अमेरिका से, थर्ड है अफगानिस्तान से, फोर्थ है ऑस्ट्रेलिया से। देखो जो मिर्च आया था वो हमारे कहाँ से आया था? वो दक्षिणी अमेरिका से आया था, जो एक व्यवसायी के द्वारा लाया गया था। ये हमारा आंसर हो जाएगा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस पौधे के कांटे के बीच अपना घोंसला बनाता है? फर्स्ट है शकरखोरा, सेकंड है बाया, थर्ड है किलचिड़ी, फोर्थ है फक्ता। तो देखो जो होता है वो पक्षी कौन सा है, वो हमारा कौन सा है? पक्ता है, जो कैक्टस के पौधों के बीच, कांटों के बीच में क्या अपना घोंसला बनाता है, वहां पे अंडे देता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी पशु के विषय में नीचे दिए गए विवरण को पढ़िए और उस पशु को पहचानिए। यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं से उल्टा लटक कर सोता है। यह वृक्ष यह जिस वृक्ष पर रहता है उसकी पत्तियां खाता है। यह लगभग चालीस वर्ष तक जीवित रहता है। तो देखो फर्स्ट ऑप्शन है langur, second chimpanzee, third panda, fourth sloth. देखो आपने लंगूर कभी उल्टा लटके हुए नहीं देखा होगा, चिंपैंजी भी नहीं देखा होगा आपने, पेंडा भी नहीं देखा होगा। हमारा जो आंसर हो जाएगा कौन सा जाएगा? स्लॉथ हो जाएगा, जो कि सत्रह घंटे क्या सोता है और चालीस वर्ष तक जीवित रहता है और उसी पेड़ की पत्तियां खाता रहता है। तो ये किस काम काम है? स्लॉथ का काम है। हमारा आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है और वे मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक या अधिक वस्तुओं को देख सकते हैं? थोड़ा क्वेश्चन दिखाई नहीं दे रहा है, मैंने पढ़ दिया, समझ में आएगा। क्वेश्चन पूछ रहा है कि ऐसे कौन से जीवों का समूह है जो कि चार गुना अधिक दूरी तक वस्तुओं को देख सकते हैं। ऑप्शन में दिया है बाघ, तेंदुआ, सांड, ये फर्स्ट ऑप्शन है। सेकंड है सांप, रेशम कीट, छिपकली। थर्ड है चील, गरुड़, गिद्ध। फोर्थ है मधुमक्खी, मच्छर, तितली। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा चील, गरुड़, गिद्ध। आपने देखा होगा गिद्ध और चील काफी ऊंचे उड़ते हैं और अपने शिकार को आराम से देख लेते हैं, बहुत अच्छी हैवी स्पीड से पकड़ लेते हैं। तो हमारा आंसर थर्ड वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा दिखाई दे रहा है।
नीचे दिए गए, सॉरी आंसर है इसमें क्वेश्चन है, नीचे दिए गए खेती करने के विवरण को पढ़िए और इस ढंग की पहचान कीजिए। एक विवरण दिएगा उसे पढ़ना है हमें। एक फसल को काटने के पश्चात खेत को कुछ वर्षों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, उसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता। इस भूमि में बांस या अन्य खरपतवार जो भी कुछ उग जाता है उन्हें उखाड़ा नहीं जाता, काट कर जला दिया जाता है। यह राख भूमि को उर्वर बनाती है। यह जब यह भूमि खेती के लिए तैयार हो जाती है तब उसे उल्टा या हल्का सा खोदा जाता है, भूमि को जोता नहीं जाता और उस पर बीज छिड़क दिए जाते हैं। तो ये विवरण दिया गया है, पूछा गया है ये कौन सी किस प्रकार की खेती है, विवरण के अकॉर्डिंग ऑप्शन दिए गए हैं। सहकारी खेती फर्स्ट, सेकंड है झूम खेती, थर्ड है सीढ़ी नुमा खेती, फोर्थ है सिंचाई खेती। तुम्हारा जो आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? झूम खेती, जो कि मेघालय में होती है ये खेती, जिसे झूम खेती बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र बीन को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनियों पर अपने सिर को इधर उधर घुमाता है। आपके विचार से सांप वाद्य यंत्र के प्रति अनुक्रिया कैसे कर रहा है? फर्स्ट ऑप्शन है उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके, सेकंड है उस वाद्य यंत्र को सूंघ कर, थर्ड है उस वाद्य यंत्र की ध्वनियों को सुनकर, फोर्थ है उस वाद्य यंत्र की गति को देखकर। देखो एक सपेरा है, सांप के सामने बीन बजा रहा है तो उसका जो मूवमेंट कर रहा है वो किसके अकॉर्डिंग कर रहा है? फोर्थ में दिया गया गति को देखकर ऐसा नहीं होता, गति को देखकर सांप नहीं करता, ध्वनि को भी नहीं सुनता सेकंड थर्ड के अकॉर्डिंग, और सेकंड में दे रहा है सूंघ कर, ये भी नहीं होता। हमारा जो आंसर हो जाएगा जो फर्स्ट वाला हो जाएगा। सांप क्या करता है? सांप क्या कंपनों को प्रति अनुक्रिया करके उसे वो मूवमेंट करता है। और देखा होगा सांप बार बार पे जीभ जो निकालता है या टंग निकालता है वो उससे क्या है उस कंपन को महसूस करता है और मूवमेंट करता है, न कि बीन बजने के माध्यम से। तो बीन से ध्वनि निकलती है और उसे वो कंपन महसूस करता है, तब ये चीजें करता है। ठीक है, जब आंसर होगा फर्स्ट वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक परिवार इकाई होता है जिसमें माता पिता और उनके दो बच्चे होते हैं, यह कथन है। फर्स्ट है सही नहीं है क्योंकि इस कथन में यह स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक होते हैं। सेकंड है सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं और परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। थर्ड है सत्य है क्योंकि यह किसी आदर्श परिवार का आकार है। फोर्थ है सत्य है क्योंकि यह सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं। तो जैसे इसमें दिया गया है हमारा जो आंसर होना चाहिए वो कौन सा हो जाएगा? सेकंड वाला सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं और परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता, यही हमारा आंसर होगा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मानवों के पेट में आमाशय रस की प्रकृति होती है और वह भोजन के पचाने में सहायता करती है। किस प्रकार की होती है वो? फर्स्ट ऑप्शन है उभयधर्मी, सेकंड है उदासीन, थर्ड है अम्लीय, फोर्थ है क्षारीय। तो वो कैसी होती है हमारी? अम्लीय होती है। हमारे जब हमें एसिडिटी होता है तो वो इसी के अकॉर्डिंग होता है। ठीक है, नेक्स्ट आंसर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थोड़ा सा बड़ा है, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर आंसर देंगे इसके। कक्षा थर्ड थर्ड के एक शिक्षक ने अपने बच्चों को निम्नलिखित पेड़ पौधों की पत्तियों को वर्गीकृत वर्गों में वर्गीकृत करने को कहा, जैसे नींबू, आम, तुलसी, पुदीना, नीम, केला आदि। कुछ विद्यार्थियों ने पत्तियों का वर्गीकरण इस प्रकार किया, जैसे कि एक टीचर है, उसने क्या है बच्चों को एक क्रियाकलाप करने के लिए बोला है कि पेड़ पौधों की पत्तियां इकट्ठा करो और विभिन्न वर्गों में क्या है वर्गीकृत करो, उन्हें बांट दो। तो वो उनके लिए नाम दे दिए नीम, आम, तुलसी, पुदीना, नीम, केला आदि। तो बच्चों ने क्या किया है, फर्स्ट ए दिया है दवाओं के गुणों वाली पत्तियां और दवाओं के गुणों से रहित पत्तियां अलग की हैं, और बी किया है बड़ी पत्तियां और छोटी पत्तियां, ये भी किया है। तो सम, दो सी, दो समूह बांट दिया है ए और बी में। शिक्षक ने समूह ए को सही माना है और बी को गलत, ऐसा क्यों किया है इसने, देखते आगे। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन अधिकतम प्रतिबिंब करता है? इसमें सिखाने की बात कर रहा है, तो कौन सा होगा आंसर होगा हमारा? ऑप्शन पढ़ते हैं। यह क्रियाकलाप पत्तियों से सूचना ग्रहण करने पर प्रदर्शित सॉरी केंद्रित है, जिसका भिन्न अर्थ लगाया जा सकता है। ये फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है। सेकंड देखते हैं, बच्चे बहुत प्रकार के संदर्भों को कक्षा में ले आते हैं जिसकी सराहना होनी चाहिए। थर्ड देखते हैं, अपने अनुभवों पर निर्भर करते हुए बच्चे वर्गीकरण के बहुत से तरीकों का उपयोग कर सकते हैं। फोर्थ देखते हैं, वर्गीकरण का कार्य बहुत विशिष्ट और स्तरीयकृत है और इसका एक ही सही उत्तर होता है। तुम्हारा जो बच्चों ने क्रियाकलाप किया है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तुम्हारा आंसर हो जाएगा जो कौन सा हो जाएगा, फोर्थ वाला हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो दिया गया क्रियाकलाप दिया है कि दवाओं के गुणों वाली पत्तियां और दवाओं के गुणों से रहित पत्तियों को अलग किया है, बड़ी पत्ती और छोटी पत्तियों को अलग कर लिया है। तो जो टीचर ने ए ग्रुप को सही माना है, बी को गलत मान दिया है, तो वो यही कारण है, क्योंकि जो उन्होंने बच्चों ने जो किया है ना, क्या किया बच्चों ने, थोड़ा सा साफ कर देते हैं। बच्चों ने किया है कि वर्गीकरण का कार्य जो होता है विशिष्ट तरीका होता है और स्तरीकृत होता है और उस, उसका उत्तर क्या है, सही होता है। इसलिए जो हमारा आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें दोस्तों। इतनी मेहनत करने के बाद में एक लाइक तो जरूर बनता है। वीडियो को वॉच कीजिए और लाइक कीजिए, और CTET परीक्षाओं के लिए बहुत ही बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। जितने भी स्टूडेंट CTET की आगामी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, जब भी डेट आएगी हम आपको डेट बता देंगे कब डेट आने वाली है। अभी डेट को डिले कर दिया है कोरोना वायरस की वजह से, इसलिए वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। जय हिंद दोस्तों।